धीरे चलो और लाइफ को एंजॉय करो। बहुत तेज दौड़ने में ना सिर्फ नजारे छूट जाते हैं, बल्कि ये भी समझ नहीं आता कि हम किस रास्ते पर हैं और क्यों चल रहे हैं। आज हम the thing you can see only when you slow down book से slow down होकर लाइफ को एक्सपीरियंस करने की इंपॉर्टेंस को जानेंगे कि लाइफ में खुश रहने के लिए slow down होना कितना जरूरी है। दुनिया तेजी से आगे बढ़ रही है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हमें भी हर बार ऐसा करना होगा। mindfulness के बारे में सिखाने वाली इस गाइड बुक में Korea में जन्मे और यूएस में पढ़ाई करने वाले Buddhist monk Haemin Sunim failure से डील करने से लेकर प्यार, पीस ऑफ माइंड और अच्छे रिलेशनशिप बनाने के बारे में सिखाते हैं। हेमिन के सिंपल मैसेजेस उन प्रॉब्लम्स के बारे में डायरेक्टली बात करते हैं जो modern life का हिस्सा बन गई हैं और हमें उस पावर और खुशी की याद दिलाते हैं जो slow down state of mind या सुकून के साथ सोचने से आती हैं। इसमें आप जानेंगे कि जब आप धीमे या slow down होकर सोचते हैं तो दुनिया भी आपके साथ धीमी हो जाती है। लेकिन इससे पहले कि आप इस वीडियो में खो जाएं, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इमीडिएटली चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। हमारी वीडियोस कभी-कभी थोड़ी लंबी हो सकती है क्योंकि हम वीडियो और बुक के कंटेंट पे कभी भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करते, इसलिए वीडियो को एंड तक देखना बहुत जरूरी है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहला तरीका है रेस्ट। जब लगे कि सब कुछ बहुत जल्दी जल्दी हो रहा है तो रुकें और पूछें, क्या ये दुनिया इतनी बिजी है या आपका दिमाग? एक फेमस कहावत है कि बुद्ध की नजर में हर कोई बुद्ध जैसा दिखता है और गधे की नजर में हर कोई गधे जैसा दिखता है। दुनिया हर इंसान के माइंडसेट की तरह है। जब आपका मन खुश होता है तो दुनिया भी खुशहाल लगती है। जब मन नेगेटिव थॉट से भर जाता है तो दुनिया भी खराब लगने लगती है। हम दुनिया को अपने दिमाग की खिड़की से ही देखते हैं, इसलिए अपने मन की कंडीशन को जानना उतना ही जरूरी है जितना कि अपनी लाइफ की बाहरी कंडीशन को बदलने की कोशिश करना। सुनामी सिर्फ पानी की वजह से ही डेंजरस नहीं होता, बल्कि तेज पानी की लहरों से हम पर फेंकी गई चीजों के कारण डेंजरस बन जाता है। साइक्लोन या टोर्नाडोज सिर्फ तेज हवा के कारण ही डरावने नहीं होते, बल्कि हवा से उखड़कर फेंकी गई चीजों की वजह से वो डेंजरस बन जाते हैं। इसी तरह हम सिर्फ इसलिए दुखी नहीं होते कि कुछ बुरा हुआ है, बल्कि जो हुआ उसके बारे में हमारे दिमाग में घूमते थॉट्स इसकी मेन वजह बनते हैं। इसलिए जब आपको कोई नेगेटिव एक्सपीरियंस हो तो उसे पकड़कर बार-बार नहीं देखें, इसकी बजाय इसे फ्री छोड़ दें ताकि इसका इफेक्ट कम हो सके। जब आप ऐसा करेंगे तो उससे जुड़े इमोशंस अपने आप वीक होने लगेंगे। इसी तरह जब आप स्ट्रेस्ड हो, चिड़चिड़ापन फील हो रहा हो, गुस्सा हो, तो इन फीलिंग्स के बारे में बस अवेयर रहें, कुछ नहीं करें, बस अवेयरनेस के साथ इन्हें देखते रहें। जैसे ही आप इन इमोशन से अवेयर हो जाते हैं तो उनमें खोए नहीं रहते, बल्कि आपकी अवेयरनेस आपको उन्हें बाहर से देखने की परमिशन देती है। अवेयरनेस अपने आप में खुले आसमान की तरह है। स्ट्रेस, चिड़चिड़ापन और गुस्सा टेम्परेरी काले बादलों की तरह है जो कुछ टाइम के लिए असली बादल पर छा जरूर सकते हैं, लेकिन कुछ टाइम बाद अपने आप गायब हो जाते हैं। नेगेटिव फीलिंग्स इन काले बादलों की तरह आती और चली जाती है, लेकिन खुला आसमान हमेशा बना रहता है।
याद रखें, जब लाइफ बेसहारा लगने लगे तो रेस्ट ही सॉल्यूशन है। इसके लिए मेडिटेशन करें, एक्सरसाइज करें, अपने मेंटोर से बात करें, प्यार और काइंडनेस से जीने पर ध्यान दें। जैसे ही आप इस तरह के पॉजिटिव एफर्ट्स करना शुरू करेंगे, नेगेटिव फीलिंग्स की पकड़ अपने आप कमजोर होने लगेगी। ऐसा गाना सुने जिसे सुनकर आपका दिल झूम उठता हो, इसे बार बार बजाएं और इसके साथ बार बार गाएं। ऐसी किसी जगह पर जाएं जहां आप हमेशा से जाना चाहते हैं। अकेले में टाइम बिताने के लिए किसी शांत जगह पर बैठ जाएं और अपनी आंखें बंद करके बस अंदर चल रहे थॉट्स को देखते रहें। एक पेज पर वो सब कुछ लिख लें जिससे आपको स्ट्रेस होता है और ये भी लिखें कि उस पर्टिकुलर स्ट्रेस की जगह शांत और खुश रहने के लिए आप क्या करना चाहते हैं। ऐसा करने से स्ट्रेस अब आपके दिमाग से दूर कागज के एक टुकड़े पर चला जाएगा और आप रिलैक्स फील करेंगे। लिखने के बाद आराम करें और अगले दिन लिस्ट में लिखी सबसे आसान चीज से शुरुआत करें। अगला पॉइंट है mindfulness. एक बार ऑथर आश्रम में गए थे। एक मॉन्क शिष्य उनके पास आकर पूछने लगा, मैं ज्यादातर टाइम उदास फील करता हूँ, जो पास्ट में बीत गया है उसे याद करके भी दुख होने लगता है। गुरुजी, मुझे इन दुखों से छुटकारा पाने के लिए क्या करना चाहिए? ऑथर ने कहा, अपने इमोशंस को बदलने की कोशिश किए बिना चुपचाप उसे देखते रहें, ये अपने आप ठीक हो जाएगा। अगर आप सिर्फ तीन मिनट के लिए इस तरह से अपनी फीलिंग्स को सिर्फ देखते रहते हैं तो पाएंगे कि उनकी एनर्जी धीरे धीरे बदल रही है। अगर ये इमोशन पॉजिटिव है तो और मजबूत हो जाएंगे और अगर नेगेटिव है तो कमजोर होने लगेंगे। जैसे आप मौसम या अपने बॉस के मूड को कंट्रोल नहीं कर सकते, वैसे ही आप फीलिंग्स को कंट्रोल नहीं कर सकते। ये बस आसमान के बादलों की तरह आएंगी और गुजर जाएंगी। लेकिन अगर आप इन्हें बहुत सीरियसली लेते हैं और अपनी पहचान के हिस्से की तरह मानना शुरू कर देते हैं तो हर बार पास्ट के बारे में सोचने पर उन दुखी करने वाली फीलिंग्स को फिर से जिंदा कर देंगे, जिससे दोबारा दुखी हो जाएंगे। याद रखें कि ना तो आप अपनी फीलिंग्स हैं और ना ही वो कहानी जो आपका मन आपके बारे में बताता है। आप इन सबको देखने वाली इनसे बड़ी साइलेंस पावर है जो उनके आने और खत्म हो जाने को जानती है। इसलिए आपको मेडिटेशन की प्रैक्टिस के जरिए इन पर नजर रखने के लिए खुद को ट्रेन करना है। शिष्य ने पूछा, गुरुजी, मैं मेडिटेशन करते टाइम जितना ज्यादा अपने माइंड को शांत करने की कोशिश करता हूं, उतने ज्यादा थॉट्स आने लगते हैं और दिमाग फिर से नए थॉट से भर जाता है। तो ऐसे में मैं अपने माइंड को शांत और फोकस कैसे रख सकता हूं? ऑथर ने समझाया कि ये पूरी तरह से नेचुरल प्रोसेस है, क्योंकि अपने दिमाग से नेगेटिव थॉट्स को दूर करने की कोशिश करना भी एक थॉट है। ऐसा करके आप अनजाने में फिर से एक नए थॉट में फंस जाते हैं। इसलिए अपने थॉट से छुटकारा पाने की कोशिश ना करें, ये मेथड काम नहीं करेगा। इसकी बजाय एक थॉट के आने और गायब होने को देखने वाले बने। जिस पल आप इसके आने और जाने, यानी कि कब कोई थॉट आता है और कब गायब हो जाता है, इसके बारे में अवेयर हो जाएंगे तो मन अपने आप शांत और फोकस्ड हो जाता है। हमारा दिमाग दुनिया की तरफ बहने का आदी है, इसलिए अक्सर लोग अपने आप से बाहर की चीजों के बारे में बात करना पसंद करते हैं, जबकि खुश लोग इसके अपोजिट करते हैं। वो स्लो डाउन थिंकिंग के लिए अपने अंदर की तरफ देखते हैं। आप ये कर सकते हैं और जितना हो सके बाहरी चीजों के बारे में बात करना बंद करके खुद को अपने मन के साथ जोड़ें।
फालतू के थॉट जो हमें परेशान करते हैं, ये सिर्फ पास्ट और फ्यूचर में ही मंडराते रहते हैं। अपने मन को आज मिलाने से आपके ये थॉट्स अपने आप शांत हो जाएंगे। इन्हें दोहराने की बजाय कि ये अच्छा नहीं है, उसने ये काम अच्छा नहीं किया या उसे ऐसा नहीं वैसा करना चाहिए था, इन थॉट से जुड़े एहसास को डायरेक्ट देखें और घूरते रहें। कुछ भी ना करें, बस इन्हें देखते रहें। जब फीलिंग्स कहें कि वो जाना चाहती है तो उसे जाने दें। इस यूनिवर्स में कुछ भी परमानेंट नहीं है, सब कुछ बदलता रहता है, इसलिए अच्छे बदलाव का इंतजार करें और इस अनमोल पल को समझदारी और खूबसूरती के साथ बिताएं। तीसरा पॉइंट यह है कि सही होना उतना जरूरी नहीं है जितना एक साथ खुश रहना। हम हर दिन इस चीज को एक्सपीरियंस करते हैं कि हर दूसरे इंसान के बिलीफ्स, थिंकिंग एक दूसरे से अलग हैं। जो इंसान खुद को सही साबित करने के बजाय डिफरेंसेस के साथ रहने की कोशिश करता है, वो सबके साथ मिलकर खुश रहता है, और जो साथ में खुश रहने से ज्यादा खुद को सही साबित करने की कोशिश करता है, वो अकेला ही रह जाता है। आइए इसे रेचल, जो एक फेमस साइकोलॉजिस्ट और रिलेशनशिप एडवाइजर हैं, उनकी रियल लाइफ स्टोरी से समझते हैं। रेचल एक ऐसी फैमिली में पली बड़ी जहां डिबेट करना आम बात थी। उसके पेरेंट्स दोनों अच्छे वकील थे, इसलिए उन्होंने बचपन से ही उसमें जस्टिस और हर किसी बात में सही होने की डिजायर पैदा कर दी थी। हालांकि जैसे जैसे रेचल साइकोलॉजी की फील्ड में आगे बढ़ी, उसने अपने दोस्तों और साथ के लोगों के साथ बने रिलेशंस पर इस माइंडसेट का नेगेटिव इफेक्ट देखना शुरू कर दिया। अपने शुरुआती करियर में रेचल ने कपल्स को मैरिड लाइफ में आने वाली आपसी मुश्किलों से डील करने में हेल्प करने पर फोकस किया, जहां उन्होंने एक पैटर्न देखा कि जिन कपल्स में पार्टनर आपस में प्यार से रहने से ज्यादा अपने सही होने को ज्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, वो लोग खुश नहीं हैं। जो कपल्स एक दूसरे को सुनने, समझने और प्यार से रहने को ज्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, वो दोनों ही खुश और एक दूसरे की कमी के बावजूद अपने रिलेशन से सेटिस्फाई रहते हैं। एक बार रेचल के पास एक कपल आए जिनका रिलेशन डिवोर्स तक पहुंचने ही वाला था। दो साल पहले ही दोनों की लव मैरिज हुई थी। हस्बैंड एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन और वाइफ एक टीवी आर्टिस्ट थी। लाइफ की कई चीजों को लेकर दोनों के नजरिए काफी अलग-अलग थे और कुछ चीजों पर एक दूसरे के अपोजिट भी थे। कपल्स के आपसी कॉन्फ्लिक्ट को ठीक करने के लिए रेचल ने कपल को एक दूसरे से लेकर अपनी एक्सपेक्टेशंस और डर को खुलकर एक दूसरे के साथ शेयर करने के लिए मोटिवेट किया। उसने ये देखने में हेल्प की कि एक साथ खुश रहने के लिए एक दूसरे को एक्सेप्ट करना और बीच का रास्ता निकालना जरूरी है, और इस तरह अंडरस्टैंडिंग और कॉम्प्रोमाइज को बढ़ाने वाली आदतों को अपनाकर कपल ने उस प्यार को फिर से पा लिया जो शुरू में उन्हें एक साथ लाया था। हम में से हर एक के अपने बिलीफ्स, वैल्यूज और माइंडसेट है जो हमारे लिए बहुत मायने रखते हैं, जिनसे हम समझौता करने की सोच भी नहीं सकते। हमारा मानना है कि ये बिल्कुल सही है और अगर दूसरों को ये समझ आ जाए तो हर कोई इनसे एग्री होगा। लेकिन कभी-कभी हमें ऐसे लोगों के साथ टाइम बिताना पड़ता है जो हमारे माइंडसेट से एग्री नहीं होते, जैसे पॉलिटिकल, रीजनल या लाइफ को लेकर थिंकिंग डिफरेंस। अगर बातचीत इस तरह के टॉपिक्स पर आती है तो ये तुरंत बहस में बदल सकती है। किसी को नहीं लगता कि उनकी बात सुनी जा रही है या उनकी रिस्पेक्ट की जा रही है, इसलिए लास्ट में जो बचता है वो है एक दूसरे पर गुस्सा, कंफ्यूजन या इमोशनल या फिजिकल चोट।
इस माइंडसेट को दूर करके एक दूसरे के साथ खुश रहने के लिए हमें ये पूछना चाहिए कि अगर आप अपने बिलीफ्स को सही साबित करने के नाम पर अगर किसी को हर्ट करते हैं तो क्या ये सही है? किसी को अपनी बात मनवाने की कोशिश करना अपनी ईगो को सेटिस्फाई करने की कोशिश करने से ज्यादा कुछ भी नहीं है। ऐसे में भले ही आप सही साबित हो जाएं, आपकी ईगो सेटिस्फाई नहीं होगी और आप फिर से एक नई चीज को लेकर खुद को सही साबित करने की कोशिश करने लग जाएंगे। इसलिए मैच्योर बने, अपने बिलीफ्स को बहुत सीरियसली ना लें, अपनी ईगो को साइड करके साथ मिलकर रहने से मिलने वाली बड़ी चीज को देखने की कोशिश करें, क्योंकि सही होना उतना जरूरी नहीं है जितना एक साथ खुश रहना। फोर्थ पॉइंट है अच्छे रिलेशनशिप बिल्ड करने की आर्ट। अच्छे रिलेशन बनाए रखना जलती चिमनी के पास बैठने की तरह है। अगर आप बहुत देर तक उसके करीब बैठते हैं तो गर्म हो जाते हैं और शायद जल भी सकते हैं। अगर बहुत दूर बैठे तो गर्मी का एहसास नहीं हो पाता। इसी तरह अगर आप बिना वजह किसी के बहुत करीब आने की कोशिश करेंगे तो एक टाइम के बाद जल्दी फंसा हुआ और थका हुआ फील करेंगे। दूसरी तरफ अगर हम दोस्तों और फैमिली के साथ अच्छे से रहने के लिए बहुत कम एफर्ट्स करते हैं तो हम उनके प्यार की गर्माहट फील नहीं कर सकते। इसलिए इन दोनों के बीच बैलेंस बनाना बहुत जरूरी है। ऑथर Korea के मजिस्ट्रेट की एक स्टोरी बताते हैं जो रिलेशन के बारे में अच्छी सीख देती है। ये मेंगसियोंग नाम के एक इंसान की कहानी है जो Korea के जोसियन एम्पायर के टाइम लिटरेचर ग्रुप का मेंबर था। वो बीरबल की तरह अपनी समझदारी के लिए Korea में काफी फेमस था। 19 साल की उम्र में उसने स्टेट सिविल सर्विस एग्जाम में अच्छे मार्क्स हासिल किए और 20 साल की उम्र में उन्हें एम्पायर के एक डिस्ट्रिक्ट का मजिस्ट्रेट बना दिया गया। अपनी काबिलियत से वो इतनी कम उम्र में ही मजिस्ट्रेट बन गया, लेकिन उसकी इतनी जल्दी मिली सक्सेस ने उसे घमंडी और एरोगेंट बना दिया। एक दिन मेंगसियोंग ने अपने डिस्ट्रिक्ट के एक फेमस ज़ेन बुद्धिस्ट गुरु से मुलाकात की और पूछा, इस डिस्ट्रिक्ट को अच्छी तरह संभालते टाइम मुझे क्या ध्यान रखना चाहिए? गुरु ने शांति से मुस्कुराते हुए जवाब दिया, बस बुराई से बचना और कई लोगों के लिए अच्छा करना जरूरी है। मेंगसियोंग ने कहा, ये बात तो एक बच्चा भी जानता है, इसमें नया क्या है? क्या तुम्हें मुझे बस इतना ही बताना है? जैसे ही मेंगसियोंग जाने के लिए उठा, ज़ेन मास्टर ने उसे थोड़ी देर रुककर चाय पीकर जाने के लिए कहा। चाय बनने के बाद ज़ेन मास्टर ने मेंगसियोंग के कप में थोड़ी चाय डाली, लेकिन कप भर जाने पर भी नहीं रुके और चाय डालते रहे। हैरानी से मेंगसियोंग ने कहा, ऐसा करने से चाय बाहर गिरने लगेगी और जमीन को गंदा कर देगी। मास्टर ने कहा, वाह, कितनी अच्छी बात है कि तुम ये जानते हो, लेकिन मुझे हैरानी हो रही है कि तुम ये कैसे नहीं जानते कि बहुत ज्यादा ज्ञान किसी के कैरेक्टर को भी बर्बाद कर देता है। इसलिए हमें कभी अपने ज्ञान पर घमंड नहीं करना चाहिए। शर्मिंदा होकर मेंगसियोंग खड़ा हो गया और जाने के लिए दरवाजे की तरफ जाने लगा, लेकिन जल्दबाजी में उसका सर दरवाजे की चौखट पर लग गया। गुरु ने धीरे से उसे सलाह दी, अगर तुम अपना सिर नीचे करोगे तो मुसीबत में नहीं पड़ोगे। जैसा कि आप समझ सकते हैं, बहुत ज्यादा घमंड मुश्किलें पैदा कर देता है। अगर हम लोगों के साथ हम्बल और रिस्पेक्ट के साथ पेश आएं तो इनसे बचा जा सकता है। ये अक्सर हमारा ईगो होता है जो हमें ऐसा करने के लिए इन्फ्लुएंस करता है।
लेकिन ऐसा करते हुए अनजाने में हम सामने वाले को इमोशनली हर्ट कर रहे होते हैं। ऑथर बताते हैं कि अगर कोई आपके पास आता है और कहता है, आइए देखें कि किसका रिलीजन सही है, वो पहले रिस्पेक्टफुली सुनते हैं, फिर कहते हैं, मुझे अपने रिलीजन के उन पहलुओं से इंट्रोड्यूस कराने के लिए शुक्रिया जिनके बारे में मुझे ज्यादा नॉलेज नहीं थी। मैं आपके इस एफर्ट की रिस्पेक्ट करता हूँ। ऑथर कहते हैं, अगर मैं जीतने के लिए किसी बहस में पड़ जाऊं तो इसका सिर्फ रिजल्ट ये होगा कि किसी को ठेस पहुंचेगी। अगर वो जीत भी गए तो रिजल्ट क्या होगा? दूसरा इंसान सिर्फ हारा हुआ फील करेगा। हम सभी अलग अलग एनवायरनमेंट में बड़े होते हैं, हमारे एक्सपीरियंस अलग हैं और हमारी पर्सनैलिटी, आदतें, वैल्यूज और थिंकिंग भी अलग है। Famous Buddhist scripture the treatise of the king of treasure के अकॉर्डिंग दूसरों से ये उम्मीद ना करें कि वो आपके तरीके को फॉलो करें। जब चीजें हमेशा आपके अकॉर्डिंग होती हैं तो एरोगेंट बनना आसान हो जाता है। जैसे जैसे हम अपनी लाइफ में मुश्किलों को एक्सपीरियंस करते हैं, हम मैच्योर और ज्यादा समझदार होते जाते हैं। बस याद रखें कि जिस इंसान ने आज आपकी लाइफ को मुश्किल बना दिया है, वो ऊपर से भेजा गया एक सीक्रेट टीचर हो सकता है, जिसे आपकी इंप्रूवमेंट और ग्रोथ का काम सौंपा गया है। अब पांचवा पॉइंट है, बिना उम्मीद के प्यार करें। रूथ बेडर और मार्टिन गिन्सबर्ग का रिलेशन एक अच्छा एग्जाम्पल है। रूथ बेडर सुप्रीम कोर्ट की जज थी और मार्टिन गिन्सबर्ग एक टैक्स लॉयर थे। दोनों 50 साल से भी ज्यादा टाइम से एक साथ रह रहे हैं। उनकी लव स्टोरी आज के कई लोगों के लिए अच्छे कपल का एग्जाम्पल है। रूथ और मार्टिन कॉर्नेल यूनिवर्सिटी में पढ़ते टाइम मिले और जल्दी दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे। उनकी शादी 1954 में हुई और वो एक बेटी जेन और एक बेटे जेम्स के पेरेंट्स बने। अपनी पूरी मैरिड लाइफ के दौरान रूथ और मार्टिन ने पर्सनल और प्रोफेशनल दोनों जगह एक दूसरे को काफी सपोर्ट किया। रूथ ने मार्टिन की लॉ स्किल्स को पहचानते हुए उन्हें उस टाइम लॉ में करियर बनाने के लिए मोटिवेट किया। दोनों ने घर का काम आपस में बांट लिया ताकि टाइम बचाकर दोनों ही अपने करियर पर ध्यान दे सके। रूथ को कैंसर होने सहित कई चैलेंजेस का सामना करने के बावजूद दोनों का प्यार कायम रहा। रूथ अक्सर मार्टिन को अपना सबसे बड़ा सपोर्टर और अपनी सक्सेस की वजह मानती थी। एक इंटरव्यू में उन्होंने बताया कि कैसे उनका प्यार आपसी रिस्पेक्ट, केयर, ट्रस्ट और सपोर्ट पर टिका हुआ था। इस तरह दोनों के एक दूसरे पर अटूट भरोसे और सपोर्ट ने आपसी प्यार को मजबूत किया और करियर में सफल बनाया। प्यार दुनिया को खूबसूरत बनाता है। जब प्यार होता है तो हमें अपनी लाइफ और दुनिया खूबसूरत लगने लगती है। प्यार का मतलब है किसी पर भरोसा करना, किसी के लिए अवेलेबल रहना, सामने वाले इंसान की बातों को दिल से सुनने के लिए तैयार होना। कभी-कभी हमें यकीन नहीं होता कि हम जो फील करते हैं वो प्यार है या नहीं। उस पल अपने आप से सवाल पूछें कि क्या मैं अपने पार्टनर की खुशी के लिए बहुत कुछ देने के बाद भी और ज्यादा देने में खुश हूँ? अगर जवाब हाँ है और बाद में कोई रिग्रेट नहीं होगा, क्योंकि ये सच्चा प्यार है। प्यार का मतलब है किसी को वैसे ही प्यार करना जैसे वो हैं, उसे अपने तरीके से चाहते रहना प्यार नहीं बल्कि सिर्फ आपकी डिजायर है। प्यार के नाम पर किसी को सुधारने की कोशिश ना करें, ये सिर्फ आपकी नजर में सुधार है, उनकी नजर में नहीं। प्यार अपने आप होता है। अगर आप किसी से प्यार करने की कोशिश करते हैं तो ये तब तक सच्चा प्यार नहीं है जब तक कोशिश करना बंद करने के बाद भी उसी तरह की चाहत नहीं रहती।
एक कास्टिंग डायरेक्टर कई एक्टर्स का ऑडिशन लेता है, लेकिन ऑडिशन के टाइम ही वो सही एक्टर को पहचान लेता है। करियर के लिए मनपसंद काम, नया घर और अच्छे लाइफ पार्टनर के साथ भी ऐसा ही होता है। अगर आप झिझक रहे हैं तो हो सकता है कि आपको अभी तक कोई सही नहीं मिला है। अगर बिना ये सोचे कि क्या होगा, बिना उसकी फाइनेंशियल प्रोग्रेस और खूबसूरती को देखे, दूसरों से कंपेयर किए बिना उसकी सोल को चाहें, तो ये एक सच्चा प्यार है। अगर आपको लगता है कि दोनों में से सिर्फ एक ही कमिटेड रहे तो रिलेशन टिक सकता है, तो इसे प्यार ना कहें, क्योंकि इस टाइम जो आप एक्सपीरियंस करते हैं वो प्यार नहीं बल्कि अट्रैक्शन है, जो आपसे ही शुरू और आप पर ही खत्म हो जाता है। इसका रिलेशन आपकी फीलिंग से ज्यादा है, दूसरे इंसान से कम। जब हम प्यार में होते हैं तो हम जिससे प्यार करते हैं उसके लिए अच्छी चीजें करना पसंद करते हैं और उन चीजों से बचने की कोशिश करते हैं जो उन्हें अच्छी नहीं लगती। हमें दूसरे इंसान से वैसे ही प्यार करना चाहिए जैसे सूरज धरती से करता है। सूरज बिना बदले में कुछ पाने की उम्मीद के जमीन के पेड़ों और फूलों को फलने फूलने के लिए एनर्जी देता है। Famous American author Khalil Gibran ने कहा था, हमें एक दूसरे को एक ही छत को सहारा देने वाले दो पिलर्स की तरह प्यार करना चाहिए। अब सिक्स पॉइंट में हम बात करेंगे लाइफ में खुश रहने के तीन तरीके। सबसे पहले ये एक्सेप्ट कर लें कि लोगों को आप में उतना इंटरेस्ट नहीं है जितना आपको हमेशा से लगता है। क्या आपको याद है कि एक हफ्ते पहले जब आपने अपने दोस्त को देखा था तो उसने क्या पहना हुआ था, उसका लुक कैसा था, उसके बाल कैसे लग रहे थे? आप समझ गए होंगे कि मैं क्या कहना चाहता हूं। अगर आप याद नहीं रख सकते तो सोचो वो आपके बारे में ऐसी बातें कैसे याद रखेंगे। हालांकि हम टाइम टाइम पर दूसरों के बारे में सोचते हैं, लेकिन ऐसा कभी-कभी और कुछ मिनट्स के लिए करते हैं, और उन कुछ मिनट्स के बाद जैसे हम दूसरे लोगों के बारे में सोचना बंद करते हैं तो हमारा दिमाग तुरंत उस चीज पर चला जाता है जो हमारे लिए मैटर करती है। इसलिए अपनी लाइफ के कीमती टाइम को इस चिंता में क्यों बिताना कि हम दूसरों को कैसे दिखेंगे। दूसरा, जरूरी नहीं है कि हर कोई आपको पसंद करे। जब आप हर किसी को पसंद नहीं करते हैं तो हर कोई आपको पसंद कैसे कर सकता है? हम सभी के अपने फेवरेट पॉलिटिशियन, कलीग्स, कस्टमर और फैमिली मेंबर्स होते हैं, और कई ऐसे होते हैं जिन्हें हम बिल्कुल भी पसंद नहीं करते। ऐसे में अगर आपको कोई रिजेक्ट करता है तो इसके लिए खुद को ब्लेम करने की कोई जरूरत नहीं है। आप ये कंट्रोल नहीं कर सकते कि दूसरे आपके बारे में कैसा फील करते हैं। अगर कोई आपको पसंद नहीं करता तो उसे अपना ओपिनियन बनाने दें और आप आगे बढ़ें। तीसरा तरीका है दूसरे क्या सोचते हैं इसकी चिंता करना बंद करें और वही करें जो आपका दिल चाहता है। अपने माइंड को क्या होगा या अगर मगर में ना उलझाएं। अपनी लाइफ में खुद की डिजायर को जगाएं और उन्हें पूरा करने में लग जाएं। जब आप खुश होंगे तभी दुनिया को एक खुशहाल जगह बनाने में हेल्प कर सकते हैं। दूसरे क्या सोचते हैं इसके बारे में चिंता करने की बजाय अपने आप को अपने सपनों के लिए कमिटेड कर दें। एक पेज पर उन जगहों के बारे में लिखें जहां आप जीते जी जाना चाहते हैं, जिन लोगों से मिलना चाहते हैं, जिन स्पोर्ट्स को स्टेडियम में जाकर देखना चाहते हैं, जिन रेस्टोरेंट्स में आप जाना चाहते हैं, उन सब के नाम लिखें। फिर लिस्ट में लिखी हर चीज को एक एक करके एक्सपीरियंस करें।
अब एक एक करके इन्हें पूरा करने में लग जाएं। बड़े सपने देखें लेकिन शुरुआत छोटी करें। इस तरह एक छोटा सा पॉजिटिव डिसीजन आपकी लाइफ पर बड़ा इफेक्ट डाल सकता है। एग्जाम्पल के लिए, अगर आप हेल्दी रहना चाहते हैं तो आज से ही हेल्दी खाना शुरू कर दें। वजन कम करना चाहते हैं तो सोडा की जगह पानी पीना शुरू कर दें। अगर आपको कोई इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट पूरा करना है तो अपने डेस्क को उसके लिए रेडी करने से शुरुआत करें। इस टाइम अपनी थिंकिंग को पॉजिटिव रखें, क्योंकि आपके थॉट्स ही वर्ड्स या जो बातें आप अपने आप से या दूसरों से करते हैं वो बनते हैं। वर्ड्स को पॉजिटिव रखें, क्योंकि आपके वर्ड्स ही आपका बिहेवियर बनते हैं। अपना बिहेवियर पॉजिटिव रखें, क्योंकि बिहेवियर ही आदत बन जाते हैं। अपनी आदतें पॉजिटिव रखें, क्योंकि आदतें ही हमारी लाइफ के वैल्यूज या बिलीव्स बन जाती हैं। और अपने बिलीव्स को पॉजिटिव रखें, क्योंकि बिलीव्स ही हमारी डेस्टिनी बन जाते हैं कि आप लाइफ में कहाँ जाएंगे और क्या बनेंगे। सेवंथ और आखिरी पॉइंट है, एनकरेजमेंट का एक शब्द किसी की लाइफ को बदल सकता है। ऑथर अपने बचपन की स्टोरी बताते हैं। उनकी एक स्ट्रिक्ट टीचर थी। उन टीचर का एक बेटा था जो उसी स्कूल में ऑथर की क्लास में पढ़ता था। दोनों ही पढ़ाई में बिलो एवरेज स्टूडेंट थे। एक दिन जब ऑथर स्कूल टाइम के बाद अपने घर के बाहर घूम रहे थे, तभी वो दोस्त आया और उन्हें अपने घर पर खेलने के लिए इनवाइट किया। ऑथर उसके साथ जाकर खेलना तो चाहते थे, लेकिन डर रहे थे कि कहीं उसकी मम्मी ना आ जाए। दोस्त ने कहा कि मम्मी चार बजे से पहले नहीं आएंगी, तो तुम उससे पहले खेलकर चले जाना। खेलते खेलते कब चार से ज्यादा बज गए पता ही नहीं चला। जब सामने का दरवाजा खुला और उनकी टीचर अंदर आई तो वो ये सोचकर डर गए कि इस टाइम अपना होमवर्क करने के बजाय खेलने के लिए उन्हें पनिशमेंट मिलेगी। लेकिन टीचर ने उन्हें प्यार से बैठाया और अपने साथ लाई चीज उन्हें खाने को देते हुए बोली, तुम बहुत इंटेलिजेंट स्टूडेंट हो, अपने दोस्तों के लिए एक रोल मॉडल बनोगे और बड़े होकर ऐसे इंसान बनोगे जो कई लोगों की लाइफ में नॉलेज और खुशियां ला सके। सिर्फ इतनी सी अच्छी बात का ऑथर पर काफी इफेक्ट हुआ। उस दिन के बाद वो बहुत मेहनत से पढ़ाई करने लगे और दूसरे स्टूडेंट के लिए एक आइडल बनने की कोशिश की। ऑथर कहते हैं, मैं आज जो कुछ भी हूं वो उस दिन उन्होंने जो कहा उसकी बदौलत बन पाया हूं। उनके उन शब्दों के बिना मुझ में एक ब्राइट स्टूडेंट, प्रोफेसर और स्पिरिचुअल ऑथर बनने का कॉन्फिडेंस नहीं आता। तो दोस्तों, ये थी बुक की कंप्लीट समरी। तो फिर आइए इस वीडियो में बताए गए इंपॉर्टेंट लेसन्स को एक बार रिवाइज कर लेते हैं ताकि वो आपको हमेशा याद रहें। अपने माइंड को शांत करें, बाहरी दुनिया में अपने आप सब कुछ शांत होने लगेगा। सही होना उतना जरूरी नहीं है जितना एक साथ खुश रहना। अपने रिलेशन को मजबूत और खुशहाल बनाने के लिए लोगों के साथ हम्बल और रिस्पेक्ट से पेश आएं। हमें दूसरे इंसान से वैसे ही प्यार करना चाहिए जैसे सूरज धरती से करता है। ये बिना बदले में कुछ पाने की उम्मीद किए अर्थ के पेड़ों और फूलों को फलने फूलने की एनर्जी देता है। लाइफ में खुश रहने के लिए ये तीन काम करें। ये एक्सेप्ट कर लें कि लोगों को आप में उतना इंटरेस्ट नहीं है जितना आपको हमेशा से लगता है। जरूरी नहीं है कि हर कोई आपको पसंद करे। दूसरे क्या सोचते हैं इसकी चिंता करना बंद करें और वही करें जो आपका दिल चाहता है। अपने आप को और दूसरों को जितना हो सके आगे बढ़ने के लिए एनकरेज करते रहें, क्योंकि आपका एक शब्द किसी की लाइफ को बदल सकता है। Thank you दोस्तों, जल्दी मिलते हैं और भी बेहतरीन वीडियो के साथ। Thank you so much.